छत्तीस बीघा जमीन के लिए खूनी खेल, पंजाब से बुलाया सुपारी किलर, सुपारी देकर सगे भाई की हत्या, पुलिस ने आरोपियों को धर दबोचा। नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है और मैं आपके साथ प्रिया बिष्ट। अब वक्त हो चला है ऐसे मुद्दों पर विस्तार से बात करने का जो जनता, राज्य, देश और पूरी दुनिया पर असर डालते हैं। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ बाट गांव में एक युवक ने अपने ही भाई की एक बदमाश से हत्या करवा दी। दरअसल खेत पर गए किसान की गोली मारकर हत्या किए जाने का Saharanpur Police ने सनसनीखेज खुलासा किया है। सगे भाई ने रिश्ते का खून करते हुए छह बीघा जमीन के लिए शूटर से उसकी हत्या करवा दी थी। पुलिस ने आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है, साथ ही साले को भी पकड़ा गया है। आज इसी वारदात पर विस्तार से बात करते हैं और जानेंगे क्या है पूरा मामला और कैसे हुआ वारदात का खुलासा। उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में युवक की हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है। मृतक के सगे भाई ने खूनी रिश्तों को शर्मसार करते हुए अपने साले के साथ मिलकर ही छह बीघा जमीन के लिए उसकी सुपारी देकर हत्या करवाई थी। पुलिस ने आरोपी जीजा साले दोनों को गिरफ्तार कर लिया है। वहीं शूटर अभी तक फरार चल रहा है। पुलिस उसकी गिरफ्तारी के लिए कोशिश कर रही है और छापा मार रही है। वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बताया कि 30 नवंबर 2023 को बाड़ागांव थाना क्षेत्र में किसान देवेंद्र की खेत पर गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। मृतक के पिता सत्येंद्र ने अज्ञात के खिलाफ अपने बेटे की हत्या की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। हत्याकांड का खुलासा करने के लिए तीन टीमों का गठन किया गया। आगे एसएसपी ने बताया कि घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस ने मृतक का शव पोस्टमार्टम के लिए भिजवाकर तीन टीमें गठित की गई थी। इस मामले का Saharanpur Police ने बहत्तर घंटे में खुलासा कर दिया है। एसएसपी ने बताया कि पुलिस को शक था कि हत्या में किसी नजदीकी का हाथ है। पूछताछ में पुलिस को मृतक के छोटे भाई जितेंद्र पर कुछ शक हुआ था। इसके बाद शक के आधार पर पुलिस ने जितेंद्र को हिरासत में लेकर पूछताछ की तो पूरे मामले से पर्दा हटता चला गया। मृतक के छोटे भाई ने संपत्ति के विवाद में भाई की हत्या कराना स्वीकार किया। पूछताछ में जितेंद्र ने बताया कि उसके पास छत्तीस बीघा जमीन थी। जमीन के बंटवारे को लेकर काफी समय से परिवार में विवाद चल रहा था, जिस कारण वो सात साल पहले अपने परिवार के साथ मेरठ चला गया था, जहां से वो नोएडा पहुंचा और लैब टेस्टिंग का काम करने लगा।
वो जब भी घर पर आता तो देवेंद्र के साथ विवाद होता, झगड़ा होता और देवेंद्र उसे गांव में नहीं रहने देता था। इसीलिए उसने भाई की हत्या कराने के लिए अपने साले सन्नी की मदद ली। सन्नी ने शूटरों से एक लाख रुपए में सौदा कराया था। शूटरों को जितेंद्र ने एडवांस पच्चीस हजार रुपए दिए थे। दरअसल जितेंद्र उनतीस नवंबर को जब घर पहुंचा तो उसका देवेंद्र से झगड़ा हुआ था। इसके बाद जितेंद्र ने अपने साले सनी पुत्र वीरेंद्र सिंह निवासी नवादा थाना सरधना मेरठ से देवेंद्र की हत्या कराने को कहा। सनी ने हरियाणा के दो शूटरों को हायर किया। एक लाख रुपए में हत्या कराने का सौदा कर दिया। पच्चीस हजार रुपए एडवांस दिए गए। घटना के दिन सभी बड़गांव पहुंचे और हत्या को अंजाम दिया गया, जहां घटना के दिन देवेंद्र अपने खेत में नौकर भगरू उर्फ सुखबीर निवासी बड़गांव के साथ शराब पी रहा था। उसी समय जितेंद्र खेत पर पहुंचा और भगरू को अपने साथ ले गया। साथ ही फोन पर सनी को इशारा कर दिया गया। जैसे ही महेशपुर पहुंचे तो सनी और शूटर अजय उर्फ राकेश पुत्र धमाका सिंह निवासी बराडा जिला अंबाला हरियाणा और दीप के साथ मिलकर हत्या की वारदात को अंजाम दिया गया। एसएसपी डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बताया कि देवेंद्र और जितेंद्र के पिता सत्येंद्र के पास छत्तीस बीघा जमीन है। सत्येंद्र ने पंद्रह बीघा देवेंद्र के बेटों और पंद्रह बीघा भूमि जितेंद्र के नाम कर दी है। इसके बाद छह बीघा जमीन को लेकर दोनों भाइयों के बीच में विवाद चल रहा है। छह बीघा जमीन के लिए देवेंद्र की हत्या की गई। दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है, जबकि शूटर अभी भी फरार चल रहे हैं, उनकी तलाश की जा रही है। वहीं एसएसपी ने खुलासा करने वाली टीम को पच्चीस हजार रुपए का इनाम देने की घोषणा की है। वहीं सुपारी देकर हत्या कराने का ये कोई नया मामला नहीं है। इससे पहले कानपुर में करोड़ों की संपत्ति के मालिक सरकारी टीचर की हत्या की खबर आई थी, जिसमें आरोपी खुद सरकारी टीचर की पत्नी निकली। दरअसल टीचर की पत्नी को मकान बनाने का काम करने वाले एक राजमिस्त्री से प्यार हो गया था। टीचर की पत्नी दिखने में जितनी खूबसूरत थी, उसका दिमाग भी उतना ही शातिर था। इसी को लेकर उसने अपने अफेयर में बाधा बन रहे पति को रास्ते से हटाने के लिए खूनी चाल चली। राजमिस्त्री के साथ उसने अपने पति की हत्या की सुपारी दी और हादसे का रूप देते हुए हत्या करवा दी। दरअसल कानपुर के दक्षिण क्षेत्र की निवासी उर्मिला के प्रेम संबंध शैलेंद्र सोनकर के साथ थे, जिसके बाद दोनों ने मिलकर छह महीने पहले हत्या की साजिश रची। इसके तहत चार लाख रुपए में दो ड्राइवरों को हत्या की सुपारी दी गई। जब राजेश चार नवंबर की सुबह मॉर्निंग वॉक पर गए तो एक गाड़ी से टक्कर मारकर उनकी हत्या कर दी गई। दूसरी गाड़ी से हत्यारोपी फरार हो गए थे। इस मामले में जांच के दौरान राजेश के परिजनों ने पुलिस को बताया था कि शादी के कुछ समय बाद से ही उर्मिला घर में कलेश करने लगी थी। वहीं पुलिस ने बुधवार हत्या का खुलासा करते हुए महिला, उसके प्रेमी और कार ड्राइवर को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि एक आरोपी अभी भी फरार चल रहा है। पुलिस फरार आरोपी की तलाश में जुटी हुई है और मामले में आगे की कार्रवाई कर जांच कर रही है। वहीं से कुछ दिन पहले एक हैरान करने वाला मामला सामने आया, जहां एक पति को पत्नी की सुपारी देना इतना भारी पड़ गया कि उसे अपनी जान ही गंवानी पड़ी।
दरअसल ये पूरा मामला बुलंदशहर के ककोड़ थाना क्षेत्र का है, जहां गांव बिछट निवासी तेजपाल सिंह ककोड़ के मोहल्ला कसाबाड़ा में अपनी भांजी के घर में अकेले रहते थे। 15 नवंबर को घर पर उनका शव पड़ा हुआ मिला था। घर में बाहर से ताला लगा हुआ था। मृतक की पत्नी बबली ने काकोड़ थाने पर अज्ञात हत्यारे के खिलाफ रिपोर्ट दर्ज कराई थी। मौके पर पहुंची पुलिस को मृतक के गले में गोली का निशान मिला। तेजपाल की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। हत्यारे बाहर से घर का ताला लगाकर शव को अंदर ही छोड़ गए चले गए थे। वहीं इस मामले को लेकर पुलिस लगातार जांच पड़ताल कर रही थी ताकि मामले का खुलासा किया जा सके। पुलिस और स्क्वाड टीम द्वारा की गई जांच में हत्या के आरोपी बलराज और दीप सिंह के नाम प्रकाश में आए। वहीं पुलिस ने जब बलराज और दीप सिंह को हिरासत में लेकर सख्ती से पूछताछ की तो तेजपाल हत्याकांड का खुलासा हो गया, जिसे सुनकर सब हैरान हो गए। पूछताछ में शूटर्स ने बताया कि तेजपाल से उन्हें 6 लाख रुपए की सुपारी उनकी पत्नी बबली की हत्या करने के लिए मिली थी, लेकिन वो उनकी पत्नी को नहीं मार पा रहे थे। इसी बीच उनके मन में पैसे को लेकर लालच उठा। पैसे जो सुपारी में मिले थे उसे वापस लौटाना ना पड़े, इसीलिए क्यों ना पति को ही गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया जाए। इधर मामले में जानकारी देते हुए पुलिस ने बताया कि सुपारी किलर ने ही प्रॉपर्टी डीलर तेजपाल की हत्या की है। मृतक तेजपाल को शक था कि पत्नी उसकी हत्या करवाना चाहती है, इसीलिए उसने पत्नी को रास्ते से हटाने का इरादा बनाया। इसके लिए तेजपाल ने पुलिस के हत्थे चढ़े एक शूटर बलराज को अपनी पत्नी की हत्या के लिए छह लाख बीस हजार रुपए की सुपारी दी थी। तेरह नवंबर को दोनों तेजपाल के पास पहुंचे थे और तेजपाल के साथ उसके घर में शराब पी रहे थे। तभी उनके मन में लालच आ गया। फिर शूटर और उसके दोस्त ने उसकी पत्नी की हत्या के बजाय तेजपाल को ही गोलियों से भून दिया। शूटर्स ने ऐसा इसीलिए किया क्योंकि तेजपाल की पत्नी सीसीटीवी कैमरे की नजर में रहती थी, इसीलिए वो उसे नहीं मार पा रहे थे। अगर वो उसे मारते तो पकड़े जाते। ऐसे में शूटर्स ने अपना प्लान बदलते हुए तेजपाल को ही रास्ते से हटाने का प्लान बनाया। तो देखा आपने किस तरह अपने ही अपनों के दुश्मन बनते जा रहे हैं, लेकिन पुलिस भी लगातार ऐसे अपराधियों को पकड़कर सजा दे रही है। स्पेशल स्टोरी में आज के लिए इतना ही। फिर पेश होंगे नए मुद्दे के साथ। बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हठ से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं।
कैपिटल टीवी पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।